एक मूवी आ रही है हमारे बारा नाम से, जिसका ट्रेलर कुछ दिन पहले ही आया, पर ट्रेलर आने के बाद ही कुछ लोगों ने इसके खिलाफ आवाज उठाई और इतना हंगा माक्या की ट्रेलर को हटाना परा, उन कुछ लोगों के कहना है कि फिल्म हमारे धर्म को ढाल बन इसकी तरह मैंने इसके उपर बहुत रिसर्च किया और जाने की कोशिश की कि इस ट्रेलर में जो चीजे दिखाई गई है वो कितनी सच है और कितनी गलत तो चलिए इस बारे में बात करते हैं इस ट्रेलर में सबसे ज़्यादा कुरान की एक सुरा सुरा अलबकर पर फोकस किया कारे में जाने की कोशिश की तो मुझे कुरान में कुछ वर्स मिले जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ये कुरान की सुरा अलबकरा की आया 222 है जिसमें मैंने सरकल किया है अगर आप इसे पढ़े तो इसमें साफ साफ लिखा है कि मैंचुरेशन डेज में यानि की पीरि वाइव को हक नहीं हाजबन को इंटिमेसी करने से रुखने का वो बिलकुल ही जूट है ट्रीलर में आया 223 की बात की गई है ट्रीलर के हिसाब से कुरान में लिखा है और अपना आमल आगे भीजो और इस चीज को ट्रीलर में बहुत गंदे तरीके से बताया गया है मैंने इस आयत को भी पढ़ा है ट्रील में पूरी आयत नहीं बताई गई है तो मैं इसकी और जानकारी लेने के लिए एक स्कॉलर के पास गया तो उन्होंने जो मुझे बताया मैं आपको बता रहा हूं उन्होंने बोला कि देखिये वहां क्या लिखा है और हम उसको क्या समझते यह हमारी मानसिक्ता को दर्शाता है हम जब कुरान पढ़ते हैं तो हम यह भूल जाते हैं कि यह जिस टाइम में लिखी गई है वो समय कौन सा था और उस समय किस-किस तरह की परिशानिया थी जैसा कि आपको पता होगा इसलाम धर्म जो है वह अरब से फैला हुआ है चाहां बचे को अच्छी तालीम दो और अगर वो अमल करेंगे तो आपको नेकी मिलेगी और अगर वो बुरे अमल करेंगे तो आपको गुनाह मिलेगा इस लाइन को ट्रेलर में नहीं दिखाया गया सिर्फ आधी आयत को बताया गया और उन्होंने मुझे यह भी बताया कि कुरान के छोटे छोटे वर्स को पढ़ कर आप conclusion नहीं निकाल सकते हैं सारे वर्स एक दूसरे से connected हैं जैसा कि trailer में वर्स 223 को code किया है लेकिन वहीं 222 को नहीं किया गया है दोनों ही connected है देखिए अगर आप एक पूरी book के एक या दो line को उठा कर उसे को तोड मरोर को पेश करेंगे तो फिर ऐसे में और भी जो दूसरे जो religion हैं उनके भी जो scriptures होते हैं उनकों भी जो holy books हैं उनसे भी बहुत सारी चीज़े ऐसी हैं कि जिनको अगर आप एक दो line अगर आप उठा के पढ़ेंगे तो उनके जो माइने हैं वो बदल जाते हैं कि ट्रिलर ने बहुत violence दिखाया गया और कहा गया है कि मर्ज सुप्रियर है औरतों से और औरतों को बस उनका हुक्म मानना चाहिए जो कि बिल्कुल गलत है वो इसलामी है जिसने मा के कदमों की नीचे जन्नत बताई है उन्हें उन्हें फिर मुझे कुरान और हदीज की कई सारी वर्स को दिखाया जहां लिखाया कि वाइलेंस बिल्कुल पर्मिसिबल नहीं है उन्होंने ये बही कहा कि वो खिलाव जो तुम खहते हो उन्हें वो कपड़े दो जो तुम पहन तो जिस तरफ से ट्रिलर में दिखाया गया है कि ये मुस्लिम मैं बिलकुल दरिंदे होते हैं वो सही नहीं है इसलाम में औरत चाहे तो अपने हस्बिन को तलाग दे सकती है अगर हस्बिन उस पे जाती करता है तो देखे उन्होंने मुझे बहुत सारी हदीश और कुरान के वर्स दिखाये जहां पे वाइलन्स मना है तो च्रिलर में जो दिखाया गया है वो बिलकुल गलत है पर अगर ऐसी मुवी हमारे समाज में बनती रही फिर ये हमारे देश के लिए बहुत ही खराब होगी नफरत फेलेगी आजकल ऐसी बहुत सारी मुवीज देखने को मिल रही है कि जो सिर्फ एक प्रॉपेगेंडा के तहट ही बनाय जा रही है जो कि मुझे नहीं लगता कि ये बिलकुल सही है ऐसे बहुत सारे अच्छे स्टोरी हैं जिनके उपर हम लोग मुवीज बना सकते हैं पर पता नहीं क्यों डिरेक्टर ऐसी टॉपिक्स पर क्यों बात करते हैं जो कंट्रोवर्शल हो उनको लगता है कि एक अंट्रोवर्शल चीज़ों पर मूवी बना के उनको अच्छे प्रॉफिट मिल जाएगा और उनको फ्री में प्रॉमोशन हो जाएगा बट ऐसा करना बिल्कुल गलत है यह समाज पर बहुत बुरा इफेक्ट करता है अब मैं यह आप लोग पर छोड़ता हूँ कि आप लोग यह मूवी देखने जाएंगी या नहीं जाएंगे क्योंकि यह आपकी चोईस है मुझे जो लगा इस ट्रेलर को देखे मैंने वो आप लोग के साथ शेयर किया मेरी बातों से कुछ लोग सहमत नहीं भी हो सकते हैं कुछ लोग सहमत हो भी सकते हैं आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपको क्या लगता है इस मूवी का ट्रेलर आपको कैसा लगाओ और आपको क्या लगता है कि यह सही है कमेंट्स में अपने थौट जरूर शेयर करना इस वीडियो में आज के लिए इतना ही मलते हैं नेक्स वीडियो में